तो नवांकुर के डिजी लेसन्स में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा तीन के पर्यावरण अध्ययन का पाठ छः पढ़ेंगे। इसका नाम है खाना अपना अपना। बच्चों, सभी लोग एक सा खाना नहीं खाते हैं, सब अलग अलग तरह के खाना खाते हैं। किसी को दाल चावल पसंद है, किसी को रोटी, किसी को खीर, किसी को हलवा। और कुछ लोग शाकाहारी होते हैं, कुछ लोग मांसाहारी होते हैं। तो शाकाहारी लोग सब्जी, दाल, रोटी, फल इत्यादि खाते हैं और मांसाहारी लोग जैसे अंडे, मांस, मछली, मुर्गा इत्यादि खाते हैं। तो इस पाठ में अपने अपने खाने के बारे में बताया गया है। देखिए यहाँ में कुछ बच्चे बैठे हुए हैं और ये आपस में बात कर रहे हैं। बच्चे कह रहे हैं, एक बच्चे ने कहा, कल रात मैंने बाजरे की रोटी और गुड़ खाया था। दूसरे ने बोला, मैंने तो दाल भात बनाया था और खाया था। दाल भात बनाया होगा मम्मी ने तो उसने खाया होगा, वो तो बना नहीं पाएगी। एक बच्चा बोल रहा, मेरे घर तो कल खाना ही नहीं बना, किसी कारणवश उसके यहाँ खाना नहीं बन पाया होगा, तो उसने कहा मेरे घर तो खाना ही नहीं बना। फिर एक ये देखो जूड़ा बांधे बच्चा बैठा हुआ है, ऐसा लग रहा है जैसे सिख हो। तो सिख लोग जूड़ा बांधते हैं, बच्चों को बचपन से ही जूड़ा बांध देते हैं, बड़े होते हैं तो दाढ़ी पर भी लपेट लेते हैं, साफा कपड़ा आपने देखा होगा। तो ये बच्चा बोल रहा है, बीजी के साथ हम गुरुद्वारे गए थे, वहीं लंगर में दाल रोटी खाई थी। फिर एक बच्चे ने बोला, जो नीचे लड़की बैठी हुई है, ये बोल रही है, माँ ने खीर पूरी बनाई थी जो मुझे अच्छी ही नहीं लगती, मैंने तो अंडे की भुजिया बनाकर खा ली और सो गई। फिर एक और लड़की बैठी यहाँ, ये बोल रही है, मेरी माँ ने माछ बनाई थी, मैंने खूब खाई, बहुत अच्छी थी। फिर अभी नीचे एक बच्चा बैठा हुआ है, ये बोल रहा है, मेरी माँ जिस घर में काम करती हैं वहाँ से नूडल्स लाई थी, तो हमने वही खाया, हमें बहुत मज़ा आया। उसको नूडल्स पसंद होंगे, बच्चों को अपनी अपनी पसंद होती, किसी को कुछ किसी को कुछ। तो इस तरह से इन लोगों की बातचीत हुई। अब बच्चों यहाँ एक थाली बनी हुई है, इसमें बताना है कि आपने कल क्या क्या खाया। उस थाली में आप नाम लिखेंगे, जैसे आपने जो भी खाया हो, दाल चावल सब्जी रोटी सलाद अचार पापड़, जो भी आपने खाया हो उस थाली में आप यहाँ लिख लेंगे।
जो भी आपने खाया हो, ठीक है? अब यहाँ एक कहानी जैसी बताई गई है, इसे हम पढ़ें। तो इस खाने के बारे में ही बताई गई है, इसमें लिखा है अपना अपना खाना। तो इसमें बता रहे हैं, विपुल के परिवार में कुछ लोग कई चीज़ें नहीं खाते, जो वह खाता है। सोचो उसके परिवार के लोग वे चीज़ें खाते ही नहीं या खा नहीं सकते। ऐसा नहीं हो सकता, उन्हें पसंद नहीं होगी तो वो नहीं खाते होंगे, या कुछ उनके घर में बूढ़े होंगे तो उनके दांत नहीं होंगे तो वो नहीं खा पाते होंगे। इस तरह से ऐसा ही होगा। चलिए अब परिवार के बारे में पढ़ते हैं। स्कूल से घर जाते जाते विपुल ने एक भुट्टा खरीद लिया। भुट्टा खाते खाते विपुल को घर में माँ और दादी, छुटकी, परिवार के लोगों की याद आई। तो उसने सोचा पहले मैं छुटकी को ही देखूंगा। तो माँ के पास गया। माँ ने हंसते हुए कहा, वो तो छुटकी तो ऊपर है। तो विपुल विपुल ने उसके घर में दादा दादी रहते होंगे, तो दादी का हाथ पकड़ कर कहा, चलो दादी आप भी ऊपर चलो, मुझे छुटकी से मिलना है। तो तभी माँ ने उनको विपुल को रोक कर कहा, रुको, मैंने बाकी दाल रो, रोटी दाल में डाल कर रखी है, मतलब दाल में गला दी होगी, जैसे आपके यहाँ आपके दादा दादी नहीं खा पाते होंगे तो गला लेते होंगे दाल में इस तरह से। तो उनकी माँ ने बोला, मैंने बाकी रोटी दाल में डाल कर रखी है, पहले वे खा लें फिर तुम जाना। तो तभी उनकी दादी ने बोला, बेटा आज दाल में शक्कर ठीक से डाल दी कि नहीं? बच्चों वहाँ नागपुर तरफ, महाराष्ट्र तरफ दाल में, कढ़ी में, सारी सब्जियों में शक्कर डालकर खाते हैं, अपने यहाँ नहीं खाते, वहाँ खाते हैं। तो उन्होंने ये पूछा कि दाल में शक्कर डाली है क्या? बोल रहे हैं यहाँ नागपुर आकर तो तुम लोग अपना खाना भूलते जा रहे हो। दादी ने माँ से कहा। तभी माँ ने जवाब कि मैंने चक्कर देख ली है, बढ़िया बनी है। तो अब दादी का खा वो उसने विपुल ने कहा, मैं दादी का खाना भी ऊपर ले जा रहा हूँ, और उनकी थाली उठा ली और सीढ़ियाँ चढ़ गया, जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ चढ़ गया, फटाफट सीढ़ियाँ चढ़ गया और दादी से कहा जल्दी जल्दी चढ़ो। तो दादी ने कहा, बेटा जब मैं तुम्हारे जैसी थी ना तो मैं सीढ़ियाँ तुम्हारे जैसे ही दौड़ दौड़ कर चढ़ती थी, अब मैं जल्दी नहीं चढ़ पाती, तुम्हारी उम्र में तो मैं पहाड़ पर भी चढ़ जाती थी। अब विपुल ने अंदर जाकर, मामी होंगी वहाँ पे, तो विपुल ने अपना भुट्टा मामी को पकड़ा दिया और हाथ धोकर छुटकी को उठा लिया, मतलब छोटी बच्ची होगी छुटकी, उसको गोद में ले लिया। तभी छुटकी ने रोना शुरू कर दिया। अब वह चुप ही नहीं रो रही थी, रोती जा रही थी। शायद उसने कहा शायद इसे भूख लगी है। ऐसा कहते हुए छुटकी को मामी को दे दिया। मामी उसको दूध पिलाने लगी।
चलिए, अब ये बच्ची इसमें, इस कहानी जैसे इसमें दो क्वेश्चन दिए हैं, दो चार, पाँच क्वेश्चन दिए हैं, पाँच। तो इसमें, इस कहानी जैसी उसमें से हमें उत्तर ढूंढ के बताना है। तो ये पहला प्रश्न का है, दादी सीढ़ियाँ जल्दी क्यों नहीं चढ़ पाई? तो आपके घर में दादा दादी हैं, आप जानते ही होंगे, बूढ़े हैं, जल्दी कमज़ोर हो जाते हैं, बूढ़े बुढ़ापे में दिखाई नहीं देता, कभी सुनाई नहीं देता, पैरों में भी दर्द रहता है, तो इस तरह से वो इस कारण से दादी सीढ़ियाँ जल्दी नहीं चढ़ पाई थी। दूसरा है, दादी को दाल किस तरह से पसंद है? इसमें लिखा ही हुआ है, दादी को दाल में शक्कर डालकर खाना पसंद है, है ना। अब इस पेज पर आएंगे, यहाँ यहाँ देखिए, यहाँ लिखा है कहानी में जितने लोग आए उनमें से कितने लोग भुट्टा खा पाएंगे और क्यों खा पाएंगे। भुट्टा बच्चों कड़क होता है, सभी लोग तो नहीं खा सकते भुट्टा, चबा चबा कर खाना पड़ता है, जिनके दांत होंगे वही तो खा पाएंगे भुट्टा। तो देखो भुट्टा कौन खा पाएगा, विपुल खा लेगा, माँ खा लेंगी, मामी खा लेंगी, इसलिए खा लेंगी क्योंकि उनके तो दांत हैं, है ना। अब अगला है, क्या सभी बूढ़े लोग भुट्टा नहीं खा पाते? लगभग बच्चों ऐसा ही होता है कि सभी लोग बूढ़े भुट्टा नहीं खा पाते, पर कभी-कभी देखा जाता है कुछ लोग खा लेते हैं। तो कैसे खा लेते हैं, या तो उनके दांत होते ही हैं, नहीं तो कुछ बूढ़े लोग दांत लगवा लेते हैं, नकली दांत आपने देखा होगा किसी के लगे हुए, ऐसे लोग खा पाते हैं। अगला है, चार महीने तक छुटकी केवल अपनी माँ का ही दूध पिएगी, वही उसका खाना है। सोचो ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए बच्चों कि छुटकी छोटी है, अभी उसके दांत नहीं है, तो वो कैसे कुछ खा पाएगी, इसलिए वह सिर्फ अपनी माँ का ही दूध पिएगी। अब चलिए यहाँ नीचे अपने आसपास के बड़ों से पूछकर तालिका भरना है। यहाँ एक तालिका बनी हुई है और लिखा हुआ है क्या क्या खा पाते हैं, और दूसरी तालिका में लिखा है क्या क्या नहीं खा पाते। अब पहला है बच्चा। बच्चा क्या खा पाता है? बच्चा दूध पी पाता है। और वो छो-, थोड़े छोटे बच्चे होते हैं तो थोड़े से ही छोटे बच्चे होते हैं वो दूध पीते हैं, फिर थोड़े बड़े होने पर थोड़ा सा पतला दलिया सब्जी उन्हें खिलाने लगते हैं अपन, सब्जी या कुछ कुछ जैसे दूध में कुछ डालकर बॉर्नवीटा हॉर्लिक्स इस तरह से उन्हें खिला सकते हैं। दूसरा है जवान, तो जवान तो सभी खा लेते हैं, भुट्टा भी खा लेते, चना भी खा लेते, लेकिन जब बड़े हो जवान हो जाते हैं तो कभी दूध पीना छोड़ देते हैं, दलिया खाना छोड़ देते हैं, तो इस तरह से ये नहीं खाते होंगे। फिर है बूढ़ा, तो बूढ़े लोग क्या खा पाते हैं? दाल रोटी, दाल मतलब पतली सब्जी में गलाकर बूढ़े लोग खा लेते हैं दाल रोटी। लेकिन जो कड़क चीज़ें होती हैं जैसे कि भुट्टा हुए, चने हुए, तो वो इस तरह की चीज़ें बूढ़े लोग नहीं खा पाते हैं। चलिए अब अगला यहाँ इस पेज पर दिखाया गया है कि जो चीज़ें खाई जाती हैं उन पर सही का निशान लगाना है और बाकी पर गलत का लगाना होगा। अपन गलत का लगा देंगे, लिखा तो है ही नहीं है, लेकिन अपन गलत का लिखा दें, लगा देंगे। और किसी चीज़ के बारे में पता नहीं है तो शिक्षक से पूछना है। तो देखिए बच्चों, कुछ तो आप जानते ही होंगे। यहाँ हम देखते हैं, ये लिखा है केले का फूल। केले का फूल हम नहीं खाते हैं तो इस पर गलत लगा देंगे। सहजन के फूल, तो बच्चों सहजन के फूल गांव क्षेत्रों में कुछ लोग सब्जी बना के खा लेते हैं, कुछ नहीं भी खाते हैं, ज़्यादातर लोग नहीं खाते हैं, इसलिए हम इसे गलत लगाएंगे। खुम्बी, खुम्बी भी नहीं खाते तो इसको भी गलत लगाएंगे। कमल डंडी, ये खाई जाती हैं, आपने देखी होंगी बाजार में लंबी लंबी सफ़ेद डंडियाँ मिलती हैं, उनको काट के भिंडी जैसा बनाते हैं तो वो कमल डंडियाँ होती हैं, उन्हें खाते हैं तो उस पर हम सही का निशान लगाएंगे। लाल चींटी, चींटी खाई जाती है क्या? नहीं खाई जाती ना, तो इसलिए चींटी पर गलत लगा देंगे। पिछले दिन की रोटी मतलब बासी रोटी कल की बनाई हुई तो खा लेते हैं लोग, लेकिन नहीं खाना चाहिए, स्वास्थ्य की दृष्टि से नहीं खाना चाहिए, तो इसमें हमने गलत लगा दिया है। नारियल का तेल, देखो बच्चों नारियल के तेल कुछ क्षेत्रों में खाया जाता होगा, अपने क्षेत्रों में तो कम ही खाया जाता है, तो अपन इस पर गलत लगा सकते हैं और चाहो तो सही लगाना हो तो सही लगा सकते हैं, तो हम इसको कर सकते हैं ऐसा। अब है मुर्गी का अंडा, तो बच्चों अंडा तो खाते हैं मांसाहारी लोग, अंडे पर भी हम सही का निशान लगाएंगे। अरबी के पत्ते, अरबी के पत्ते भी तो सभी लोग खाते हैं, तो ये इस पर भी सही लगाएंगे। चूहा पर गलत लगाएंगे, मछली पर भी सही लगाएंगे, मांसाहारी लोग खाते हैं मछली। बाजरे की रोटी हम सब खाते हैं, इसलिए सही लगाएंगे। मेंढक पर गलत लगाएंगे, ऊँटनी का दूध कोई नहीं पीता इसलिए इस पर भी गलत लगाएंगे। फिर है गोभी, गोभी अपन सब खाते हैं, इस पर सही लगाएंगे। मांस, मांस मांसाहारी लोग खाते हैं इसलिए उस पर लगाएंगे सही का निशान। कलौंजी, ये अपन सभी खाते हैं तो कलौंजी पर भी सही लगाएंगे। केकड़ा पर गलत लगाएंगे। घास पर भी, घास भी गलत लगा देंगे। आंवला, आंवला तो बहुत अच्छी चीज़ होती है, सभी खाते हैं, तो इस पर हम सही का लगाएंगे। और चने की रोटी, चने की रोटी भी अपन सभी खाते हैं, तो इस पर हम सही का निशान लगाएंगे। चलिए बच्चों, अब आप इसके जो अभ्यास जैसे कि सही गलत और बीच बीच में जो क्वेश्चन के आंसर हैं बीच बीच में और कुछ जो भी दिया गया है अभ्यास के रूप में, उस सबको आप कॉपी पर लिखना और इस पाठ को पढ़ना। आप आज का ये पाठ यहीं समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।